अदरक की खेती आपने बहुत जगह पे देखा होगा। हो सकता है कि कोई किसान के खेत में या यूट्यूब में। आपने ये भी सुना होगा कि अदरक की खेती में किसानों को लाखों मुनाफा होता है, लेकिन आपने ये भी सुना होगा कि अदरक की खेती में किसानों को लाखों नुकसान भी हुआ है। और ये दोनों सही है। जब भी किसानों को अदरक की खेती के बारे में पूरी जानकारी रहता है, खास करके उसमें होने वाली बीमारी और उसका उपचार, तो वो किसानों को मुनाफा ज़रूर होता है। लेकिन जिसने या जो किसान भाई ने अदरक की खेती के बारे में पूरी जानकारी ना लेके अगर खेती करते तो उनको काफ़ी घाटा होता है, क्योंकि अदरक की खेती में शुरुआत में खर्चा भी ज़्यादा होता है और उसका रिटर्न भी काफ़ी अच्छा आता है, क्योंकि ये कमर्शियल क्रॉप है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग अदरक में होने वाली सभी तरीके की बीमारी और उसका उपचार आप कैसे कर सकते उसके बारे में रहेगा। अगर आज तक आपने अदरक की खेती कभी किया नहीं है या अदरक की खेती के बारे में आपको कोई भी जानकारी नहीं है, तो भी ये वीडियो देखने के बाद आपको अदरक की खेती में होने वाली सभी तरीके की बीमारी और उसका उपचार कैसे कर सकते उसके बारे में आपको पूरी ज्ञान मिल जाएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जितेंद्र और आप देख रहे हैं indias farming. चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आप जब भी अदरक का seed treatment करते हैं, मैं आपको रिकमेंड करेगा कि आप बैक्टीरिया और फंगस दोनों को कंसीडर करके seed treatment कीजिए, क्योंकि खाली आँख में आपको पता नहीं चलता है कि इसमें बैक्टीरिया है या फंगस है। तो दोनों को अगर कंसीडर करके अगर आप seed treatment करते हैं तो आप सेफ सेफ साइड में रहेंगे और जो अदरक में जो कंद गलन या तना सड़न का जो बीमारी होता है वो नहीं होगा। जैसे आप क्या क्या चीज़ें आपको seed treatment करने के लिए लेंगे, जैसे आप एंटीबायोटिक ले सकते हैं, स्टेप्टोसाइक्लिन या टेट्रासाइक्लिन ले सकते हैं या एब्रीमाइसिन ले सकते हैं। एंटीबायोटिक का सिक्स ग्राम पर थर्टी लीटर आप ले सकते हैं और उसके साथ साथ आप कॉपर ऑक्सीक्लोराइड ले सकते हैं। कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का जैसे ब्लीटक्स फिफ्टी है तो उसको लेके आप यूज़ कर सकते हैं। ये दोनों का मिक्सन आपको कैसे थर्टी लीटर के लिए इसका कंपोजिशन कैसे रहेगा, जो कॉपर ऑक्सीक्लोराइड है आपका थर्टी लीटर में आपका पर लीटर टू ग्राम के हिसाब से आपका सिक्सटी ग्राम आएगा, प्लस आपका जो स्टेप्टोसाइक्लिन ओनली एक पॉकेट आएगा जो कि सिक्स ग्राम का थर्टी लीटर में आप यूज़ करेंगे। यूज़ करके अच्छी तरह से उसको मिक्स कीजिए और आपका जो ginger रहेगा ginger को उसमें डालिए, भिगा के रखिए और भिगा के रखने के बाद थोड़ा टाइम जैसे पंद्रह से बीस मिनट आप भिगा के रखिए, फिर उसको निकाल के तुरंत आप ज़मीन पे नहीं लगाएगा, उसको जो पानी रहेगा पानी को सूखने के लिए कुछ टाइम आप उसको छाई में शेडो में आप रख दीजिए और एक घंटे के बाद उसको आप ज़मीन पे लगा सकते हैं। अगर ऐसे treatment करेंगे तो आपका जो कंद गलन या जो तना सड़न जो बीमारी आता है वो बीमारी आपको नहीं होगा। अगर आपकी फसल में कंद गलन या तना सड़न का बीमारी अगर आ गया तो आने के बाद आप क्या treatment करेंगे। जैसे आप seed treatment में आपने स्टेप्टोसाइक्लिन जो एंटीबायोटिक का यूज़ किया था उसका छः ग्राम लीजिए, प्लस उसके साथ साथ कॉपर ऑक्सीक्लोराइड जो है वो पर लीटर दो ग्राम के हिसाब से आपका थर्टी लीटर के लिए सिक्सटी ग्राम लीजिए और लेके उसको मिक्स कीजिए। और मिक्स करने के बाद आप क्या कीजिए, जो ginger का जो रूट रहेगा, रूट एरिया रहेगा, तो वो एरिया पे आप उसको ड्रिंचिंग कीजिए। ड्रिंचिंग कैसे करेंगे ना, आपका जो स्प्रे पंप रहेगा, स्प्रे को निकाल के ओनली नोजल रहेगा, नोजल को लूज कर दीजिए, तो उसकी जो रूट एरिया पे ड्रिंचिंग करेंगे। अगर ड्रिंचिंग करेंगे तो दो से तीन बार ड्रिंचिंग करेंगे तो आपका जो कंद गलन या तना सड़न का कंट्रोल हो जाएगा। अगर आपको लग रहा है कि ये ज़्यादा प्रकोप हो चुका है और कुछ आपका जो ginger ख़राब हो चुका है, जो ख़राब हुआ हुआ ginger है उसको निकाल के दूर फेंक दीजिए और जो जो थोड़ा थोड़ा है उसमें बहुत अच्छी तरीके से स्प्रे कीजिए तो आपका ये बीमारी कंट्रोल हो जाएगा। अभी हम लोग बात करेंगे पर्णधब्बा रोग के बारे में। पर्णधब्बा रोग भी एक फफूंदजनित रोग है और ये कोलेट्रोट्राइकम नाम का एक फंगस की वजह से ये होता है। अभी हमको पता कैसे चलेगा कि पर्णधब्बा रोग हुआ है करके। जब भी पर्णधब्बा रोग होता है तो वो केस में क्या होता है कि ginger के ऊपर छोटा-छोटा स्पॉट होता है। अगर हम लोग एम एम पे बात, मिलीमीटर में बात करेंगे तो तीस से चालीस मिलीमीटर का होता है और सेंटीमीटर में बात करेंगे तो तीन से चार सेंटीमीटर का ये होता है। ये शुरुआत में बहुत कम पत्ते में होता है और बाद में ये तेज़ी से बढ़ता है। और ये अगर रोग बीमारी होता है अदरक में तो अदरक की जो पौधा है वो काफ़ी कमज़ोर हो जाता है और उसका ग्रोथ भी नहीं होता है। तो हमको ऐसा फील होता है कि मतलब हम लोग को कुछ उसका खाद उर्वरक में कभी कमी किया होगा, इसके वजह से होता है। बट आप कितना भी खाद उर्वरक देंगे तो भी ये रहता है। तो ये फफूंद को ख़त्म करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसका जो treatment है तो कार्बेंडाजिम को आपको दो ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से पानी में मिक्स करके उसको बहुत अच्छी तरीके से आप स्प्रे कर दीजिए, या आप कॉपर ऑक्सीक्लोराइड तीन ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से मिक्स करके आप उसको अच्छी तरह से स्प्रे कीजिए। आप दो से तीन बार अगर स्प्रे करेंगे तो ये बीमारी कंट्रोल हो जाता है। और जब भी आप स्प्रे करेंगे तो फर्स्ट स्प्रे की बीच में दस दिन गैप रख के आप सेकंड स्प्रे कीजिए तो ये कंट्रोल हो जाएगा। अभी हम लोग बात करेंगे पर्णचित्ती रोग के बारे में। पर्णचित्ती रोग भी एक फफूंदजनित रोग है और टेफ्लाइना नामक एक फफूंद की वजह से ये बीमारी होता है। अभी आपको पता कैसे चलेगा कि ये पर्णचित्ती रोग हुआ है करके। जब भी अदरक की जो पत्ते के ऊपर छोटा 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 स्पॉट हो जाएगा और आपको दिखेगा कि ये शुरुआत में छोटा छोटा होके रहेगा और ये बाद में बढ़ते जाएगा, और जब ये बढ़ते बढ़ते जाएगा और पीला या येलो कलर का आपको ये दिखाएगा, दिख जाएगा आपको। तो ये बीमारी जब भी शुरू होता है तो वो टाइम पे छोटा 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 रहता है और बाद में ये बढ़ते जाते हैं और पीला पड़ जाता है।
ये जब भी शुरू होता है वो टाइम पे आपको क्या करना है, उसका जो treatment के लिए मैंकोजेब को आप 2.5 ग्राम पर लीटर के हिसाब से अच्छी तरह से मिक्स करके हमारा स्प्रे पंप पे आप स्प्रे कर सकते हैं। और आप उसको हर एक पंद्रह दिन में आप उसको स्प्रे कीजिए, एक या दो स्प्रे में लगभग ये कंट्रोल हो जाता है। अभी हम लोग बात करेंगे अदरक में होने वाली बैक्टीरियल विल्ट के बारे में। ये नॉर्मली बैक्टीरिया की वजह से होता है और ये रास्टोनिया नामक एक बैक्टीरिया की वजह से ये बीमारी होता है। अभी आपको बैक्टीरियल विल्ट हुआ है करके आपको कैसे पता चलेगा कि अदरक की जो पत्ती है, पत्ती पर सफ़ेद कलर का या हल्का पीला कलर का एक लंबा लंबा धारिया बन जाता है और ये बढ़ते बढ़ते जाता है। ये बीमारी अगर होता है तो पौधा क्या होता है, कमज़ोर हो जाता है और आपकी प्रोडक्शन में काफ़ी कमी हो जाता है और जिसकी वजह से किसान भाइयों को काफ़ी नुकसान भी होता है। अगर इस तरीके की बीमारी अगर आपकी अदरक की फसल में दिखाई दे तो आप अगर फ्लड इरिगेशन करते तो फ्लड इरिगेशन पे आप ब्लीचिंग पाउडर की घोल बना के आप वो फ्लड इरिगेशन पे छोड़ दीजिए, या फिर ब्लीचिंग पाउडर का घोल बना के आप आपका जो स्प्रे पंप है उसमें भी आप स्प्रे कर सकते हैं। तो बैक्टीरियल विल्ट का जो प्रकोप है वो आपको कंट्रोल हो जाएगा। अदरक में और एक प्रमुख बीमारी है जो कि कंदभेदक कीट। अगर ये बीमारी आता है तो क्या होता है कि कुछ कीट रहते हैं जो कि अदरक जो ज़मीन के अंदर रहता है उसमें घुस के उसको वो छेद कर देते और छेद करने के बाद अदरक को वो सड़ा देते। तो ये शुरुआत में कुछ अदरक में दिखाई देता है, बाद में ये चारों तरफ वो स्प्रेड होते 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 जाते हैं। अगर आपने सही टाइम से उसका अगर प्रिकॉशन नहीं लिया, केयर नहीं किया, तो आपका पूरा फसल को वो नुकसान पहुंचा देते हैं। अगर आपकी ज़मीन पे इस तरीके की कंदभेदक कीट अगर आपको दिखाई दिया तो वो केस में आपको क्या करना पड़ेगा ना, मेलाथियन नामक एक इंसेक्टिसाइड है तो उसको लेके उसका दो एम एल को प्रति लीटर के हिसाब से घोल के जो आपका जो पौधे की जो रूट है, रूट है ginger का, उसमें आप ड्रिंचिंग कीजिए तो ये जो बीमारी है उससे आपको राहत मिल जाएगा। और कभी-कभी दिखाई देता है कि जो अदरक का जो पत्ती है उसको भी कुछ कीट रहता है वो काटना शुरू कर देते हैं। तो अगर इस टाइप का भी अगर आपको प्रकोप दिखाई देता है, इस टाइप का कुछ इशू आपकी अदरक की फसल में दिखाई देता है, वो केस में भी आप मेलाथियन का टू एम एल को प्रति लीटर के हिसाब से घोल बना के आप स्प्रे कर सकते हो वो केस में।
तो आपका जो पत्ता काटने वाली जो आपका जो भी इशू है वो आपका रिजल्व हो जाएगा। अगर आप उसको ऑर्गेनिक वे पे कंट्रोल करना चाहते हैं जो पत्ता काटने वाला इशू को, तो वो केस में आप जो नीम ऑयल है उसको पाँच एम एल को प्रति लीटर के हिसाब से मिक्स करके आप उसको स्प्रे कर सकते, तो भी उसका कंट्रोल हो जाएगा। दोस्तों, ये थी अदरक में होने वाली प्रमुख बीमारी और उसका उपचार। आशा करता हूँ कि ये वीडियो में आपको काफ़ी अच्छा इन्फॉर्मेशन मिला होगा। अगर वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को आप लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करना ना भूलें। तब तक के लिए जय जवान जय किसान।
तो इसके लिए ज़रूरी होता है कि हमें मैंकोजेब का दशमलव दो पाँच प्रतिशत का घोल बनाकर प्रकंदों को उसमें डुबाना चाहिए और एक घंटा डुबाने के बाद छाया में सुखाने के उपरांत तभी बुआई करनी चाहिए। लेकिन ये है कि जिन किसानों ने बीजोपचार नहीं किया है, अगर प्रकंद गलन का रोग अब आ रहा है तो उसके कारण से तो उससे उपज में भारी कमी आ जाती है। तो बैक्टीरियल विल्ट की रोकथाम के लिए ब्लीचिंग पाउडर का हल्का घोल बनाकर उससे सींच सकते हैं इसको। लिए कोई कीटनाशक जैसे कि मेलाथियान है दशमलव एक प्रतिशत का घोल बनाकर हम उससे उसकी ड्रेंचिंग करें।
कर सकते हैं तो उससे कीट की रोकथाम होगी। और दूसरे इसमें हम नीम ऑयल का पाँच मिलीलीटर प्रति लीटर का घोल बनाकर छिड़काव कर सकते हैं तो ये पत्तियां काटने वाले कीड़े दूर रहेंगे।